Hey everybody, I'm Dr. Gargi Singh, your biology educator, and welcome to Unacademy NEET Toppers channel. तो neet की तैयारी तुम्हारी कैसी चल रही है? अच्छी चल रही है तो बहुत ही बढ़िया बात है, और अगर गड़बड़ कर रहे हो तो this video is going to act as a push for your NEET preparation. क्यों? क्योंकि मैं बात करने वाली हूँ armed force medical college AFMC Pune के बारे में। बहुत सारे बच्चों का ड्रीम मेडिकल कॉलेज होता है। इनफैक्ट मैंने ऐसा भी देखा है कि बच्चों का इतना अच्छा स्कोर आया कि वो एम्स दिल्ली के लिए भी आ, मतलब उनको एम्स दिल्ली भी मिल सकता था, लेकिन उन्होंने एम्स दिल्ली को छोड़ के afmc को ऑप्ट करा। यार इस कॉलेज का जलवा ही ऐसा है। तो इस कॉलेज के बारे में हर एक चीज़ मैं तुम्हें बताने वाली हूँ, कैसे एडमिशन होगा, काउंसलिंग प्रोसेस क्या है। यहाँ का काउंसलिंग प्रोसेस थोड़ा डिफरेंट है और I am not sure कि ज़्यादातर बच्चों को पता भी नहीं होता है कि किस तरह का यहाँ का काउंसलिंग प्रोसेस है। तो कट ऑफ क्या रहती है, फीस क्या होगी, एक बार आपने कोर्स पूरा कर लिया तो आपकी सैलरी कितनी होगी, क्या फैसिलिटीज़ हैं, everything we will be talking about. So let's get started. AFMC में एंट्री मारने के लिए हमें देखो पहला जो एक रिक्वायरमेंट है वो तो यही है कि neet क्रैक करना पड़ेगा। अच्छा खासा स्कोर तो मान के चलो कि तुम्हारा होना चाहिए 650 प्लस, तो बच्चे आपको एम करना ही पड़ेगा if you want to be a part of this prestigious college. Yes, उसके साथ साथ ना एक बार afmc अपना एक लिस्ट बनाता है। जैसे ही आपने neet का रिजल्ट आ गया तो based on your score AFMC अपना एक लिस्ट बनाएगा, शॉर्ट लिस्ट करेगा आप बच्चों को स्कोर के बेसिस पे, आपके neet के स्कोर के बेसिस पे। उसके बाद बच्चे आपको पुणे जाकर, ठीक है, कुछ और टेस्ट भी देने पड़ेंगे, जैसे कि आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, जैसे कि एक और टेस्ट आपको देना पड़ेगा which is टॉयलर। टॉयलर क्या है बच्चे? इंग्लिश लैंग्वेज का टेस्ट लेंगे, comprehension, logic and reasoning, and then you will also have to take a PAT test. What is PAT? Psychological assessment test, ठीक है। एंड आपका पर्सनल इंटरव्यू भी होगा, ये कहाँ होगा? afmc Pune में ही होगा। इसके बारे में मैं डिटेल बताने वाली हूँ आपको। तो यस, ये ऐसा नहीं है कि neet में इतना स्कोर आ गया और तुम्हारा एडमिशन हो गया, यहाँ पे थोड़े और भी लेवल्स हैं, वो मैं बात करूंगी इसकी। अब सबसे पहले कि नंबर ऑफ सीट्स कितनी है मैम? नंबर ऑफ सीट्स है बच्चे 150, ठीक है। 145 seats are for Indian students and 5 seats are for friendly foreign countries. Jin countries के साथ इंडिया के अच्छे रिलेशनशिप्स हैं उनके बच्चे भी यहाँ पे आके पढ़ सकते हैं, राइट। तो बॉयज़ के लिए 115, गर्ल्स के लिए 30। I know this is unfair, but क्या करें, लेकिन चेंज होगा यार, ये भी चेंज हो जाएगा कभी ना कभी। अब आपका एज होना चाहिए, आपको बच्चे you should not be below 17, मतलब 17 तो आपका एज होना ही चाहिए, and you should not be above 24, 24 साल से ज़्यादा का आपको नहीं होना है और 17 से कम आपकी एज नहीं होनी चाहिए। आपको पीसीबी आपके पास होना चाहिए विद इंग्लिश, और आपका जो मिनिमम स्कोर होना चाहिए कम से कम 60% तो बनना चाहिए। अगर मैं सिर्फ पीसीबी की बात करूँ तो it should be 50%, right. 10वीं पास होनी चाहिए मैथ्स के साथ, वो तुम लोगों ने करी होगी। और आप एज अ डॉक्टर सर्व कर सकते हैं। जब हम आर्म फोर्स मेडिकल कॉलेज की बात करते हैं तो बहुत सारे बच्चों को लगता है सिर्फ हम आर्मी में ही सर्व कर सकते हैं, नहीं, आप एयरफोर्स, नेवी तीनों में सर्व कर सकते हैं, राइट बच्चों। एंड इसकी रैंकिंग की अगर हम बात करें, रैंकिंग बच्चे इसकी दूसरे नंबर पे है आपका afmc। ऑब्वियसली पहले नंबर पे तो एम्स ही है ना, है ना।
एम्स ही है ना पहले नंबर पे। अच्छा, अब कट ऑफ की अगर हम बात करें, कट ऑफ की अगर हम बात करें तो कट ऑफ ना, ये मैंने एक एवरेज दिया है आपको, ठीक है। ये मैंने आपको कुछ सालों का, चार पांच सालों का एक एवरेज दिया है कि अगर मैं बॉयज़ की बात करूँ तो 615 आपके मतलब होने ही चाहिए, राइट। एंड 621, ये गर्ल्स का कट ऑफ थोड़ा ज़्यादा जाता है, ठीक है। 621 गर्ल्स के होने चाहिए, मतलब दैट इज तो मैंडेटरी, बट मैं तुम्हें बोलूँगी यू एम हायर, 650 प्लस आप एम करके चलिएगा। कई बार बच्चे, आ, कुछ बच्चे के 700 भी होंगे, 680 भी होंगे, 690 भी होंगे, पहली लिस्ट में तो आ जाते हैं, शॉर्ट लिस्ट तो हो जाते हैं, बट स्टिल उनका AFMC से रिजेक्शन हो जाता है। मैं तुम्हें बताऊंगी इसका जो लॉजिक है, इसका जो कारण है, वो इनके काउंसलिंग प्रोसेस में है। क्यों ऐसा हो जाता है मैम, अगर किसी के 700 भी आ गए, 690 भी आ गए, वो भी रिजेक्ट हो जाता है, और अगर किसी के 650 है उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं, तो वो बताऊंगी मैं आपको, ठीक है। तो देखो बच्चे, नंबर ऑफ सीट्स हमने डिस्कस कर ली। हाँ, अब मैं उसी बात पे आ रही हूँ। एक बार आपका neet का रिजल्ट आ गया तो AFMC अपनी खुद की एक लिस्ट बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको ये देखो, ये ये है आपका काउंसलिंग प्रोसेस। तो AFMC अपनी एक शॉर्ट लिस्ट बनाएंगे, ठीक है। आप बच्चों को, कुछ बच्चों को शॉर्ट लिस्ट करेंगे। कितने बच्चे को? 1880 बच्चे को शॉर्ट लिस्ट करेंगे, जिसमें बच्चे 1490 बॉयज होते हैं एंड 390 गर्ल्स होते हैं, ठीक है जी। 1490 बॉयज एंड 390 गर्ल्स होते हैं। फिर उसके बाद आप AFMC आपको मतलब you know communicate कर दिया जाएगा कि अच्छा you have been short listed. Short list होने का मतलब ये नहीं कि आपको AFMC में एंट्री मिल गई, नहीं, ये पहला पड़ाव है। दूसरा पड़ाव क्या है बच्चे, आपको टॉयलर देना पड़ेगा, जो हमने अभी बात करी थी, इंग्लिश, लॉजिक, रीजनिंग, ये सब इसका एक टेस्ट होगा, करेक्ट। देन आपको पैट देना पड़ेगा, वही साइकोलॉजिकल एनालिसिस जो मैं बोल रही थी, ये आपका क्वालिफाइंग है, बस इसमें आपको सिर्फ क्वालिफाई करना है। लेकिन बच्चे इसमें आपको कोशिश करनी है कि आपके अच्छे नंबर आए, क्योंकि इसके मार्क्स और आपके इंटरव्यू के मार्क्स, आपका मेडिकल जो टेस्ट होगा, ये सब मिला के आपके neet के मार्क्स में ऐड होते हैं, ठीक है। ये देखो मैं यहाँ पे तुम्हें पढ़ा देती हूँ, ये देखिएगा, ये जो आपका, I'll tell you here, ये देखो, the final merit will be based on the final score thus obtained in the written examination, interview marks and toiler, ठीक है। तो क्या लिखा है, जो पैट है आपका वो सिर्फ क्वालिफाइंग एग्जाम है। तो हमारे जो तीन और थे, आपका जो रिटन एग्जाम हुआ, neet का स्कोर, ठीक है, इंटरव्यू का स्कोर एंड आपका टॉयलर जो हुआ था, ये तीनों का मिला के आपका फाइनल स्कोर बनता है। इसीलिए मैं बोल रही थी कई बच्चे जिनके अच्छे भी नंबर आते हैं ना neet में, वो भी बच्चे रिजेक्ट हो जाते हैं यहाँ पे, क्योंकि उनके इंटरव्यू में अच्छे नंबर नहीं आ पाते और उनके टॉयलर में अच्छे नंबर नहीं आ पाते, राइट। तो this is the this is the पूरा का पूरा आपका काउंसलिंग का प्रोसेस। ये थोड़ा सा अलग है यहाँ पे, ओके। अच्छा जी, एक बार आपका अगर यहाँ पे हो गया कि भाई तुम्हारा सिलेक्शन हो गया तो, तो फिर उसके बाद उसके बाद एडमिशन के कुछ रूल्स हैं बच्चे। 65 लाख का आपको बॉन्ड साइन करना पड़ेगा। यस, वो बॉन्ड इसलिए है कि they want to make sure कि कोई बच्चा अगर वहाँ आ गया है तो कोर्स पूरा ही करे, बीच में ना चला जाए। कोर्स आपको पूरा करना है, ठीक है। You can not drop course in the middle, no misconduct. अगर आपने कोई मिसकंडक्ट भी करा then also they have the right कि वो आपको निकाल सकते हैं। और फिर ये 65 लाख का जो बॉन्ड था ना तुम्हारा, देख लो फिर, ठीक है। देखो, at the time of admission parents guardian of the candidate are required to sign a bond agreement of 65 lakh only. Any candidate withdrawing from the college after 7 days of admission after 1600 hours will have to pay bond money as per existing rules. जो भी वहाँ के रूल्स होंगे उसके अकॉर्डिंग आपको ये बॉन्ड मनी देना पड़ेगा। देखो, हैविंग सेड that, यहाँ पे कोई ट्यूशन फीस नहीं है। बॉन्ड मनी आपको एक बॉन्ड तो साइन करना पड़ता है, लेकिन यार आप कॉलेज में जा रहे हो ये सोच के थोड़ा ना जाओगे कि मैं वहाँ से निकल लूंगा, है ना। आप सोच के जा रहे हो कि वहाँ मेरे को रहना है, मेरे को अपना पूरा का पूरा कोर्स पूरा करना है, तो that is something that you should not be worried about. तो कोई ट्यूशन फीस नहीं है। इनफैक्ट आपको अलाउंसेस मिलते हैं, जैसे कि बुक्स के लिए मिल जाएगा कितना, छः हज़ार रुपये पर ईयर। आपको यूनिफॉर्म के लिए मिलता है छः हज़ार पर ईयर। आपको कैश ग्रांट टुवर्ड मेसिंग, अच्छा अठारह रुपये पर डे आपको मिल रहा है जी। देन हेयर कटिंग के लिए मिल रहा है, तो ऐसे करके वॉशिंग अलाउंस वगैरह ये सब मिल रहे हैं आपको, अलाउंस मिलते हैं और फीस नहीं देनी, राइट। अच्छा ये देखो, ये आपका मेस एंड डाइनिंग हॉल है, बैडमिंटन कोर्ट है, स्क्वॉश कोर्ट है, इको ट्रांसपोर्ट है, स्विमिंग पूल वगैरह, everything everything. I mean we are talking about AFMC, तो हर एक चीज़ तो होगी ना यहाँ पे। ये देखिएगा, बहुत बढ़िया कैंपस आपका। अब बात करते हैं हम सैलरी की, ठीक है। एक बार अगर आपने एमबीबीएस का कोर्स सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया तो भाई आप हो जाएंगे कमीशन्ड ऑफिसर, राइट। एंड आपकी जो you know basic पे होगी monthly, that that will be 56,000, okay. ये मैं आपका पहला कमीशन की बात कर रही हूँ। एक बार आपने अपनी इंटर्नशिप पूरी कर ली तो it will be 61,000। And बच्चे सिर्फ यही नहीं होता है, सिर्फ यही नहीं होता है, आपको एमएसपी भी मिलता है, मिलिट्री सर्विस पे भी मिलता है, आपको कुछ अलाउंसेस भी मिलते हैं। वो सब मिला के मैं बोल सकती हूँ कि आपको इनिशियली सत्तर अस्सी हज़ार तक यहाँ पे आपकी सैलरी हो सकती है। और उसके साथ दूसरे पर्क्स तो होते ही हैं, बहुत सारे दूसरे पर्क्स तो होते ही हैं, करेक्ट। सो सब कुछ बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही अच्छा है। एंड I really hope कि आप सब बहुत ही you know जोश में हैं इस टाइम, क्योंकि मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी हैं। एक ये ये देखिएगा, ये ये सब देख के तो बड़ा ही अच्छा लग जाता है, है ना, कैंपस देख के बड़ा ही अच्छा लग जाता है, करेक्ट करेक्ट। और यहाँ पे देखो तुम्हें You know uniform मिलता है proper. Just look at this, it is not like कि नॉर्मल जो कॉलेज होते हैं आपके बाकी वहाँ पे तो तुम कुछ भी पहन के निकल लेना, यहाँ पे एक फील आती है बच्चों, यहाँ पे एक फील आती है। तो अगर तुम तुम्हारा सच में ही ये है medical college, dream medical college है, तो अभी मतलब तुम्हारे अंदर वो जोश भर जाना चाहिए। करेक्ट जी, राइट। और देखो एक quote, when you are ready to quit just remember how good you will look in that white coat. Although यहाँ पे <laughs> आपको यूनिफॉर्म पहनना पड़ेगा, लेकिन फिर भी यार मोटिवेशन के लिए तो कितनी अच्छी लाइन है, करेक्ट। तो जब भी लगे कि नहीं अब नहीं होता, अब नहीं होने वाला मेरे से, मतलब बस हार गए, थक गए, सोच लेना कि आपने शुरू क्यों करा था, किस चीज़ के लिए शुरू करा था, अपने सपने पूरे करने के लिए शुरू करा था, अपने घर के, अपने मॉम डैड के सपने पूरे करने के लिए शुरू करा था, अपने नेशन को सर्व करने के लिए शुरू करा था, ये वाला जो ड्रीम था आपका, इस पर काम करना। तो अब कैसे वो बदल गया? नहीं बदला ना। जब वो ड्रीम नहीं बदला तो आप अपनी मेहनत क्यों बदल रहे हो? सब कुछ होगा, सब कुछ होने वाला है। तो तुम्हारा ड्रीम मेडिकल कॉलेज चाहे कुछ भी हो, लेकिन यार उसके लिए पढ़ना तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो ही पड़ेगा। और बायो जो आपका मेजर चंक बनाता है इस पेपर में, बायो में हमारा एम 360 से कम तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, और उसी को अगर तुम एम कर रहे हो then you should definitely join my sessions. 5:30 PM मेरी क्लास होती है जहाँ पे हम आजकल ह्यूमन फिजियोलॉजी कर रहे हैं, और आज मैं चैप्टर करा रही हूँ बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन। मैं आपको इस तरह से बायो कराती हूँ बच्चे कि आपके दिमाग में एनसीईआरटी छप जाएगी एंड आपके जो नोट्स बनेंगे they are going to be strictly based on NCERT, क्योंकि कहानी हमने लिखनी नहीं है, कहानी लिखने में टाइम वेस्ट होगा एंड कहानी आपसे पूछी भी नहीं जाएगी, तो it has to be NCERT based. तो आपके नोट्स एंड आपका बिल्कुल एनसीईआरटी दिमाग में छप जाएगी। Do join me at 5:30 on this channel only. And one more thing कि आज मैं इसी चैप्टर के बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन के आपको PYQs और साथ में माइंड मैप्स भी करवाने वाली हूँ, तो not miss this session. 9 बजे होगा, लिंक मैं आपको चैट में पिन करवा दूंगी। This is a free session, आपको सिर्फ और सिर्फ गार्गी कोड लगाना है और आ जाना है। यस, ठीक है। और एक और बात बच्चे कि if you are you know somebody जिसको अभी तक एक प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिला है, जो अभी भी ऐसा लग रहा है कि यार मेरे को एक you know proper अच्छा सा माहौल मिल जाए, एक you know बहुत बढ़िया सेट ऑफ टीचर्स मिल जाए जो मुझ मेरा शुरू से लेके लास्ट तक बढ़िया तरीके से डिटेल में मेरा कोर्स पूरा करवा दें, मेरा सिलेबस पूरा करवा दें, और उसके साथ मेरी प्रैक्टिस भी हो, उसके साथ मेरा डाउट सॉल्विंग भी हो, then this is the time. क्योंकि अभी Unacademy में 20% ऑफ चल रहा है ऑन एनी Unacademy Subscription, ठीक है। तो आपको कोड लगाना है गार्गी, आपको 20% ऑफ मिलेगा। अगर आप 25 या 26 के लिए एनरोल कराते हैं तो आपको 6 महीने का Subscription फ्री मिलेगा। And we have this crash course जो coming up on 16 September, 16 सितंबर से ही शुरू हो जाएगा। We have this amazing panel, आप मेरे साथ भी आके पढ़ सकते हो, मैं भी प्लस पे पढ़ा रही हूँ, आप, आप मेरे कोर्स में भी आ सकते हैं। एंड यस, और uh, Unacademy के ऊपर आपको यस दिस इज इंपॉर्टेंट, आपको सुपर थर्टी टेस्ट सीरीज भी चल रहा है, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा बच्चे। Do join that because this is a free test series. एक महीने के लिए तीस दिसंबर को इसका टेस्ट खत्म हो जाएंगे, तो इसको भी ज़रूर ज्वाइन करना है। AFMC किस किस का फेवरेट कॉलेज है मुझे बताना, या फिर आपका कोई और अगर फेवरेट कॉलेज है तो वो भी मुझे बताना, मैं उसके बारे में भी आपको एक डिटेल वीडियो बना दूंगी, ठीक है। I am thinking कि मैं एम्स के बारे में एक डिटेल वीडियो बनाऊँ, तो मुझे बताना क्या करा जाए। बाकी तुम अपने फेवरेट कॉलेज भी बता सकते हो, उसके बारे में मैं बता दूंगी, ठीक है। चलो bye bye, take care and जय हिंद।